नमस्ते सदावत्सले मातृभूमि। हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं आज पूरे दिन वक़्फ़ एक्ट के संशोधन का मामला चला रहा। हम, मैंने भी सुबह उसको लाइव देखा, पार्लियामेंट की जो डिबेट चल रही थी, और डिबेट शुरू होते ही ये लग गया था कि ये मामला पास होने वाला नहीं है, क्योंकि जिस प्रकार से सभापति ने उस समय कहा कि हम आपको सबको दो दो मिनट का टाइम देते हैं और दो मिनट के बाद माननीय मंत्री जी कुछ बोलेंगे, या दो दो मिनट का टाइम देते हैं और उसके बाद हम इसको डिटेल में पास करेंगे। तो जनरली जब किसी बिल पर यह कहा जाए कि हम दो दो मिनट का बात करते हैं और आपको सभी पार्टियों को हम समय दे देते हैं और फिर इसके बाद करेंगे, सभी पार्टियां बिल्कुल मधुमक्खी के छत्ते की तरह दौड़ पड़ती हैं, काटने को दौड़ती हैं। लेकिन ये बिल पास करने का तरीका नहीं है। बिल पास करने का तरीका है कि भाई सदन जब उसको डिस्ट्रीब्यूट कर दिया तो सदन में उस पर डिटेल में चर्चा होगी, सब लोग अपनी अपनी बात कहेंगे। ये दो दो मिनट का चक्कर नहीं होता है। खासतौर से नेता प्रतिपक्ष अपनी बात कहेंगे, नेता प्रतिपक्ष राहुल गांधी को अवसर दिया जाएगा, वो करेंगे। लेकिन इस पूरे मामले में जो देखने में आया वो ये आया कि सबने अपनी अपनी बात कही, फिर मंत्री खड़े हुए किरण रिजिजू साहब, और उन्होंने लंबा एक भाषण दिया और उसके बाद जेपीसी भेज दिया। अब उस पर दो तीन बातें इस समय करने की आवश्यकता है। पहली बात तो ये है कि संशोधन की आवश्यकता थी क्या, दूसरी बात यह है कि संशोधन किए क्या गए थे, तीसरी बात यह है कि संशोधन क्या और करने की आवश्यकता है या वो सफिशिएंट है, और चौथी बात जो सबसे इंपॉर्टेंट है, क्या वक्फ बोर्ड ख़त्म कर देना चाहिए। ज़्यादातर लोगों ने आज मेरे कई डिस्कशन चल रहे थे और उन पर सभी पर कहा कि सर इसको ख़त्म कर देना चाहिए। उसको डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। पहली बात, पहला सवाल ये था, क्या वक्फ बोर्ड ख़त्म कर देना चाहिए? मेरा मानना है कि ख़त्म कर देना चाहिए, अगर हम उसके अंदर गहराई को नहीं समझे तो ख़त्म ही कर देना चाहिए। लेकिन वक्फ बोर्ड ख़त्म करके वक्फ की प्रॉपर्टियां तो मुतवल्ली की ओनरशिप हो जाएगी, जबकि वक्फ का मैनेजमेंट सरकार के हाथ में है। बस इतना सा फर्क है कि वक्फ एक्ट में वक्फ बोर्ड को बहुत ज़्यादा पावर दे दी गई है और उसको सुपर पावर दे दी गई। पार्लियामेंट से भी उसको परे ले गए हैं, जुरिडिक्शन हाईकोर्ट के जुरिडिक्शन से परे ले गए हैं, जो सिद्धांतता नहीं होना चाहिए। और वक्फ एक्ट को ऑटोनॉमस बना दिया, मतलब ऑटोनॉमस बॉडी, जैसे भारत की भारत भारत में बहुत सारी ऑटोनॉमस बॉडियां हैं, सी ए जी ऑटोनॉमस बॉडी है, भारत में चुनाव आयोग ऑटोनॉमस बॉडी है, इस प्रकार की ऑटोनॉमस बॉडी उसको बना दिया गया है। यानी कि ये बॉडी सरकार के मातहत नहीं होगी, भले ही सरकार नियुक्त उसमें करेगी, हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट की तरह नियुक्तियां ऐसे होती हैं, लेकिन फाइनली फिर वो ऑटोनॉमस हो जाएगी। क्या इतनी पावर देना आवश्यक है? पहली बात ये आती है कि वक्फ बोर्ड 1954 में वक़्फ़ एक्ट बना और वक़्फ़ एक्ट बनकर ये कहा गया कि भाई वक़्फ़ को वैलिडेशन 1913 में पहली बार जब बना था तब उसमें था वक़्फ़ वैलिडेशन एक्ट, उसका नाम हुआ करता था वक़्फ़ मुसलमान वक़्फ़ वैलिडेशन एक्ट 1913, अंग्रेजों के समय पर रहा होगा।
1954 में वो ख़त्म कर देना था वक्फ के वैलिडेशन, क्योंकि पाकिस्तान का निर्माण हो चुका था और पाकिस्तान के निर्माण के बाद जो हिंदुस्तान बचा वो हिंदुओं के लिए बचा था। अब जो भारत में रह रहना चाहता था या जो रुक गया या जिसको रोक लिया गया या जो भी, नेहरू जी ने 1948 में एक रेजोल्यूशन पास किया, नेहरू जी के रेजोल्यूशन के बाद फिर आ, ये वक़्फ़ एक्ट बना दिया गया, फिर नेहरू लिया के समझौते में रोक लिया गया और ये सारी परिस्थितियाँ हमने देखी। भुगतान तो हम ही सब भुगत रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं, हिंदुस्तान उसका भुगतान भुगत रहा है। लेकिन वक्फ का जो उद्देश्य 1954 में जिन लोगों ने ये सोचा था वो मुख्य रूप से, और इसके इसके दोषी सबसे बड़े नेहरू जी थे। कारण ये है कि जो लोग पाकिस्तान चले गए वो प्रॉपर्टियां इवैक्यू प्रॉपर्टी भारत में रही, इवैक्यू प्रॉपर्टी को कस्टोडियन के हाथ में रखना था। जो लोग पाकिस्तान के उस हिस्से से भारत में आए थे उनको वो अलॉटमेंट होनी थी, लेकिन जो लोग यहाँ से वहां गए वो चालाकी करके वक्फ को आ, सुपर बना गए और अपनी सारी प्रॉपर्टियां वक्फ में लिख गए। यानी कि 10 लाख स्क्वायर किलोमीटर का पाकिस्तान भी ले गए, दस लाख साढ़े दस लाख स्क्वायर किलोमीटर का पाकिस्तान भी ले गए, बारह तेरह परसेंट मुसलमान, और भारत में भी वक्फ बनाकर छोड़ गए। परिणाम ये निकला कि भारत जो बयालीस लाख स्क्वायर किलोमीटर का था उसकी 25 परसेंट जमीन चली गई तेरह परसेंट लोगों के लिए। और भारतवर्ष में भी मेरा अनुमान है ये जो दस लाख दस लाख प्रॉपर्टियों की बात कही जा रही है या दस लाख एकड़ की बात कही जा रही है, मैं मैं उससे उससे इत्तेफाक नहीं रखता। भारत में मुसलमानों के पास भारत की पूरी भूमि की लगभग चालीस परसेंट भूमि है। अगर हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश को मिला दिया जाए तो उसके अनुसार उस समय 1947 में मुसलमानों को लगभग 50 परसेंट प्रॉपर्टी दे दी गई, जिनकी आबादी 13 परसेंट थी। खैर वो जो हुआ सो हुआ। 1954 में वक्फ एक्ट बना दिया गया, तो अब वो प्रॉपर्टियां प्रोटेक्ट और करी गई, मतलब जो लोग पाकिस्तान चले गए और वक्फ बनाकर चले गए उनका प्रोटेक्शन की बात कर दी गई। अब वो प्रॉपर्टियां प्रोटेक्ट कर दी गई। यहाँ पर फर्जी तरीके से लोगों ने इवैक्यू प्रॉपर्टियां अपने नाम चढ़ा ली, क्योंकि जो लोग पाकिस्तान चले गए उनके अगर वंशज यहाँ पर थे तो वो उत्तराधिकार कर जाएंगे, ये सोचते हुए कि जो पाकिस्तान चला गया वो वो, वो मुर्दा हो गया, वो मर गया तो जैसे वो मरता है और सक्सेशन होता है वैसे सक्सेशन हो जाएगा। अगर घर में बारह बारह लोग थे, एक व्यक्ति यहाँ पर रह गया, ग्यारह वहां चले गए, तो ग्यारह को मृत घोषित करके एक का सक्सेशन हो जाएगा। तो कुल मिलाकर साढ़े दस लाख स्क्वायर किलोमीटर भूमि वैसे चली गई, सवा लाख स्क्वायर किलोमीटर उन्होंने जम्मू कश्मीर पर हमला करके ले लिया और बारह लाख स्क्वायर किलोमीटर के लगभग जमीन उनके कब्जे में थी, जिसमें से बांग्लादेश निकला, और बाकी की जो जमीन बची वो हिंदुस्तान के पास है। उसमें भी वक्फ बना दी, उसमें भी इवैक्यू प्रॉपर्टियों पर कब्जा हो गया, उसमें भी जो लोग पाकिस्तान चले गए उनके वंशज एक आध यहाँ छोड़े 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 गए या छूट गए, उन्होंने उस पर कब्जा कर लिया। कुल मिलाकर हम तो बड़े बुरे ठग गए, ठगे गए।
कि हम आबादी भी उस समय पिछहत्तर परसेंट, पचासी परसेंट हुआ करते थे और पचासी परसेंट आबादी को पचास परसेंट भूमि और तेरह परसेंट आबादी को ये पचास परसेंट भूमि, ये विडंबना हो गई। वक्फ बनाकर नेहरू जी ने और अत्याचार कर दिया। खैर 1995 में एक नया एक्ट बनाया गया। नए एक्ट में अब ये हुआ कि वक्फ की प्रॉपर्टियों के का मैनेजमेंट कौन करेगा, मुसलमान करेंगे या सरकार करेगी? तो ये हुआ कि सरकार करेगी और नॉमिनेशन सरकार उसका कर देगी। यानी कि वक्फ की प्रॉपर्टियां जो मुसलमानों के पास हैं, जो इवैक्यू प्रॉपर्टियां मुसलमानों के पास हैं, जो प्रॉपर्टियां वक्फ की हैं वो मुसलमान उस पर काबिज है, वो उसकी ओनरशिप की तरह कर रहा है, वो सारी प्रॉपर्टियां अगर वक्फ की हैं तो वो सरकार उसको मैनेज करे। सरकार कैसे मैनेज करेगी? सरकार ने एक इंस्टीट्यूशन बना दिया, उस इंस्टीट्यूशन को वक्फ कहा गया। ये मैं समझता हूं कि उस समय नरसिंह राव सरकार की एक उपलब्धि भी हो सकती है। एक काम ये होता कि वो सारी वक्फ की संपत्तियां सरकारी घोषित कर दी जाती हैं। दूसरा ये होता वक्फ तो है ही, सरकार उसका मैनेजमेंट करेगी, तो सरकार मैनेजमेंट करेगी तो मैंने मैनेजर वक्फ बोर्ड बनाना पड़ेगा, वक्फ बोर्ड बना दिया। अब उसके डिस्प्यूट आएंगे तो उसका ट्रिब्यूनल बना दिया। 2013 में मनमोहन सिंह ने जाते जाते वक्फ को ऑटोनॉमस बना दिया। अब ऑटोनॉमस बना दिया, वक्फ में प्रॉपर्टी चढ़ा दी, Delhi की 123 प्रॉपर्टियों का मामला हमने सुना ही था। और वक्फ अब जिस पर हाथ कर देगा वो सुपर पावर रखेगी। अब डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट भी वक्फ के अंडर में काम करेगा, वक्फ जो कह देगी डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट उसको चढ़ा लेगा। वक्फ का सर्वे करने की बात आई तो सरकारें जो बैठी वो सर्वे अपने हिसाब से कर लेंगी, यानी कि सरकार पर बहुत कुछ डिपेंड करा कि वक्फ कैसे चढ़ी। ये सवाल पिछले दस वर्ष से मोदी जी के बैठने के बाद से सामने आया था। बहुत सारे लोगों ने कहा दस साल तब आपकी फुल फ्लैश सरकार थी, तब आपने संशोधन नहीं किया। मेरा मानना है कि दस वर्ष की उपलब्धि यह है कि हम सोलहवीं इकोनॉमी से चौथी इकोनॉमी पर आ गए, ये हमारी उपलब्धि है और ये करना था। भारत एक नए पायदान पर चल दिया, ये करना था। भारत का विश्व से संबंध स्थापित हो, ये करना था। वर्ल्ड में भारत के अच्छे संपर्क हो, ये करना था। एक्सपोर्ट इंपोर्ट अच्छा हो, ये करना था। भारत की सेनाएं सशक्त हो, ये करना था। भारत की पुलिस का रिफॉर्म हो, ये करना था। ये सब करने वाले काम थे। इन सब चीजों को डील करने से पहले नोटबंदी, ताकि उनके हाथ में केवल पत्थर रह जाए, रुपया जमा हो जाए, ये करना था। सी ए ए जो हिंदू है उसको यहाँ अधिकार मिल जाए, ये करना था। ये सारे काम और आर्टिकल 370 जैसी समस्याएं, उनका समाधान निकल आना था। राम मंदिर जो बड़ा डिस्प्यूट था उसका समाधान निकल आना था। कुल मिलाकर सरकार ने पिछले 10 वर्ष में स्टेप बाय स्टेप सर इकोनॉमी बढ़ने के साथ साथ, भारत में अपॉर्चुनिटी बढ़ने के साथ साथ, भारत में पैसा बढ़ने के साथ साथ, भारत में बैंकिंग सेक्टर का इस्तेमाल होने के साथ साथ, प्रॉपर्टियों के रेगुलराइजेशन करने के साथ साथ, और इसके साथ साथ अपोजिशन जो भ्रष्टाचार था, भ्रष्टाचार पर कदम उठाने के साथ साथ वो सब कुछ किया जो फुल स्ट्रेंथ से होना चाहिए। वर्ष में जो हजार साल का बिगड़ा हुआ देश है या सब या सिस्टम है, उसको 10 वर्षों में ठीक कर पाना ये ठीक नहीं, मतलब संभव नहीं है।
हाँ, 1954, 1947 में जब सरकार बनी थी, हम आज़ाद हुए थे, 1954 का वक्फ वैलिडेशन, वक्फ एक्ट बनाने की ज़रूरत ही नहीं थी अगर ऐसा सोचा जाता, या उसका कोई सोल्यूशन निकालना था कि भाई इवैक्यू प्रॉपर्टी कौन सी होंगी, क्योंकि जो लोग पाकिस्तान चले गए वो इवैक्यू प्रॉपर्टी होनी थी और वो आ, उसको मैनेज करना था कस्टोडियन को, लेकिन वो वक्फ हो गई। मैंने अभी बताया सारी कहानी। अब इस सरकार के ऊपर यह दबाव था कि 2013 में जब उसको ऑटोनॉमस बॉडी बना दिया गया, उसका सेक्शन 40 ऐसा बना दिया गया कि वक्फ जहां वक्फ सेटिस्फाई हो तो वो वक्फ बोर्ड सेटिस्फाइड हो तो वो प्रॉपर्टी वक्फ पर चढ़ा सकता है। सर्वे करवा लिया मिलजुल कर और चढ़ा दिया। उस पर पूरे देश में सभी जगह सभी जिलों में टोलियां बनाई गई वक्फ बोर्ड के द्वारा, मस्जिदों से उनके मैनेजमेंट हुए, और वो वकीलों की टोली, वो वो कार्यकर्ताओं की टोली या जिनको इसका ज्ञान था, वो सब एक धुन में लग गए कि कैसे वक्फ की प्रॉपर्टियां चढ़ाई जाएं। अब इसका इलस्ट्रेशन, पंजाब उस समय का, उस समय का पंजाब का मतलब है आज का पंजाब, हरियाणा, Delhi और हिमाचल। वहाँ 50% 40% के लगभग मुसलमान था। कुछ पंजाब जो आज का है उसमें 50% के लगभग मुसलमान था, टोटल 40 से 50% मुसलमान था। अब वो पाकिस्तान चला गया। पाकिस्तान जाने का मतलब बिल्कुल साफ है कि वो प्रॉपर्टी इवैक्यू प्रॉपर्टी हो गई। जो लोग उस हिस्से से, लाहौर वाले हिस्से से यहाँ आएंगे उनको वो प्रॉपर्टी देंगे, लेकिन उन प्रॉपर्टियों पर मोस्टली वक्फ ने अपना नाम चढ़ा लिया कि भाई ये हमारी है। अब वक्फ चुपचाप बैठा रहा, लंबे समय तक बैठा रहा। अब वक्फ ने क्या किया, धीरे धीरे करके 75 साल से जो लोग उस प्रॉपर्टी पर बैठे हुए हैं वहां से आए और वो बैठ गए, उस पर क्लेम करना शुरू कर दिया इवैक्यू प्रॉपर्टी पर जो कस्टोडियन की थी। इसमें मैं केवल वक्फ बोर्ड ने होशियारी करी इसका ये ये इतना नहीं कहता, अधिकारियों ने चिन्हित ही नहीं किया कि ये प्रॉपर्टी इवैक्यू प्रॉपर्टी है, ये प्रॉपर्टी शत्रु संपत्ति है। ये किसका काम था? ये तो आ, सिस्टम का काम था कि सिस्टम उसको वक्फ प्रॉपर्टी घोषित, वो वक्फ प्रॉपर्टी घोषित करने के बजाय उसको कब्जे में लेता, लेकिन सिस्टम ने कब्जे में नहीं लिया। वक्फ को अवसर मिला, उसने अपनी लिस्टिंग कर ली। लिस्टिंग करने के बाद वक्फ के, या मैं कहूं उस समय की सरकारों का कुछ ऐसा रुख रहा होगा, क्योंकि 1948 में जब नेहरू जी ने रेजोल्यूशन पास किया था कि भाई मुसलमान सभी ने पाकिस्तान की डिमांड नहीं की थी, कुछ ऐसे भी थे जो हिंदुस्तान में रहना चाहते थे, उनको भारत में संरक्षण देंगे। तो निश्चित है कि नेहरू जी को उस समय लगा होगा कि वक्फ एक्ट बनाकर हम इनको संरक्षण दें और ये प्रॉपर्टियाँ इनको दे दें तो बड़े खुश रहेंगे। पाकिस्तान में जो लोग गए हैं वो भी बड़े खुश हो जाएंगे कि भैया हमारे, हम जिनको छोड़कर आए हैं, जो यहाँ नहीं आना चाहते, तो उनको नेहरू जी ने ठीक ठाक संरक्षण दिया, बाकी हिंदुस्तान का बाकी समाज चाहे भाड़ में जाए, उनको समझ में नहीं आया होगा। अब जब दबाव बन गया तो केंद्र सरकार ने अमेंडमेंट प्रपोज किए। मेरा मानना है कि जो अमेंडमेंट प्रपोज किए गए 40 या 44, वो भी इनसफिशिएंट हैं, उनमें भी गड़बड़ी है, इसलिए ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी में गया है तो उस पर डिटेल में ये जल्दबाजी का काम नहीं होना चाहिए था। क्या था?
अब जो अच्छा किया वो ये किया कि भाई कोई भी प्रॉपर्टी है तो वक्फ बोर्ड को अपनी वेबसाइट पर ये अपलोड करना पड़ेगा, वो डॉक्यूमेंट जिससे वक्फ बनी, वो डॉक्यूमेंट जिससे डेडिकेशन हुआ, वो डॉक्यूमेंट जिससे प्रॉपर्टी आई, और उसका वो, वो सिजरा पूरा डालना पड़ेगा। और अभी उसका मुतवल्ली कौन है, उसका कस्टोडियन कौन है, उस पर कितना रेवेन्यू आता है, कितना उसका हिसाब किताब है, वो सब कुछ छः महीने के अंदर आपको अपलोड करना पड़ेगा। इतना कह देना, अब मुझे लगता है कि इसको अगर कंपलसरी बना दिया जाए, और कंपलसरी ये है कि अगर नहीं चढ़ाएंगे तो वक्फ की प्रॉपर्टी नहीं मानी जाएगी, तो सब चढ़ाएंगे फटाफट। इतना कह देने से 80% प्रॉपर्टियां बच जाएंगी लोगों की। क्यों बच जाएंगी? क्योंकि वक्फ बोर्ड ने जो आतंक मचाया था सिस्टमेटिक रूप से देश भर में नीचे तक टोलियां बनाकर, उसमें प्रॉपर्टी केवल देखी गई, उसका नंबर नोट किया गया और उसको चढ़ा दिया गया। वहां रूमाल रख दिया कि साहब ये है, वहां अगरबत्ती लगाई बोले ये है, वहां पर एक मजार टाइप की बनाई बोले ये है, वहां बाउंड्री खींची कब्रिस्तान टाइप का बनाया, मिट्टी इकट्ठी करके कब्रिस्तान दो टाइप, दो कब्र कब्रें टाइप की उल्टी सीधी बना दी, बोले ये है, और चढ़ा दी गई। उनका कोई भी डेडिकेशन का डॉक्यूमेंट नहीं मिलेगा। दूसरी बात इसमें यह कही उन्होंने कि सरकारी संपत्ति सदैव सरकारी रहेगी, चाहे वो वक्फ बोर्ड उस पर कभी से भी बैठा हो, सरकारी संपत्ति वक्फ की कभी नहीं हो सकती। अब ये सरकार की जिम्मेदारी है कि वो अपनी सर-, सरकारी संपत्तियां वापस ले, राज्य सरकारों की जिम्मेदारी है, लोकल बॉडीज की जिम्मेदारी, ग्राम पंचायतों की की जिम्मेदारी, वो सब वापस लें। अब वो वापस लेंगे क्योंकि ये संशोधन आ जाएगा। तीसरा बड़ा संशोधन उन्होंने ये कहा कि भाई सीधे वक्फ बोर्ड जाने के बजाय डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट की अदालत में जाएंगे। हमको सबको मालूम है कि डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट मैजिस्ट्रेट भी होता है, कलेक्टर भी होता है, वो रेवेन्यू ऑफिसर भी होता है और मैजिस्ट्रेट भी होता है, तो क्वासी जुडिशियल बॉडी उसको कहा जाता है। मेरा एक बड़ा भारी इशू ये है कि जो अभी प्रपोज किया गया कि डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट को हो, तो उन राज्यों का क्या होगा जिन राज्यों में सही सरकारें नहीं हैं, प्रो इस्लाम सरकार हैं, जिनको मुस्लिम वोट चाहिए, जैसे आन, जैसे हम तेलंगाना की सरकार मान लें, जैसे हम कर्नाटका की सरकार मान लें, जैसे हम तमिलनाडु की सरकार मान लें, या हम पंजाब की सरकार मान लें। ऐसी बहुत सारी सरकारें देश में बैठी हुई हैं जिनको मुस्लिम तुष्टिकरण में ही मजा आती है। नेहरू जी करते रहे, मतलब कांग्रेस पूरी करती रही तुष्टिकरण में, ज़्यादातर पॉलिटिकल पार्टियां तुष्टिकरण में व्यस्त हैं। अब तुष्टिकरण में व्यस्त हैं तो जिसकी सरकार होगी, डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट का मतलब क्या? डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट का मतलब सरकार, और सरकार चाहेगी डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट का अपॉइंटमेंट करते हुए ये करके आना है, तो वो तो वही करके आएगा जो उसको कहा जाएगा, क्योंकि डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट तो एग्जीक्यूटिव बॉडी है, एग्जीक्यूटिव है, भले ही मैजिस्ट्रेट की पावर हो लेकिन बायस हो जाता है। तो ऐसी परिस्थिति में डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट को पावर देना अच्छा नहीं है। जिन राज्यों में भाजपा की सरकारें हैं, अब आप ऐसे उसको समझें, UTTER PRADESH में योगी बाबा की सरकार है, योगी जी की सरकार के समय पर कोई भी प्रॉपर्टी इसी कानून के रहते हुए, मतलब वक़्फ़ एक्ट के, इसी वक़्फ़ एक्ट के रहते हुए कोई नया वक़्फ़ घोषित कर दिया गया है तो कोई बताए, क्योंकि सरकार सख्त है, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट की हिम्मत नहीं है।
लेकिन सरकार अगर अखिलेश की हो तो उन्होंने जो गजब किए हैं, मुलायम सिंह ने जो गजब किए हैं वो सब होंगे। अखिलेश के समय पर तो आजम खान ने एक बड़ा फंड निकाला और उससे कब्रिस्तान बनाए गए देश भर में, और सरकारी संपत्तियों पर कब्रिस्तान बने हुए और उनको वक्फ घोषित कर दिया गया। अभी उनकी इन्वेस्टिगेशन होना चाहिए तो आपको हर जिले में दस पांच कब्रिस्तान मिल जाएंगे, जिन कब्रिस्तानों, जो कब्रिस्तान थे ही नहीं कभी, वो सरकारी संपत्ति थी, ग्राम पंचायत की जमीन थी या नगर महापालिका की जमीन थी, उस पर पैसा अलॉट कर दिया, सरकार आपकी थी, आपने उस पर पचास लाख रुपया दे दिया, उस पर बाउंड्री खिंच गई, उस पर एक बोर्ड लगा दिया गया, ये तो भाई कब्रिस्तान है, खाली पड़ी है जमीनें। तो अब सरकार है तो कौन कहे क्या कहे, लेकिन एक बार बन गई, अब अगर उसको बुलडोजर चलाती है सरकार तो सब ये मुस्लिम तो मुस्लिम के अगेंस्ट में है, इंटॉलरेंस है, ऐसा सब हो जाता है। तो इस मामले में डिस्ट्रिक्ट मैजिस्ट्रेट को पावर देने की बजाय सिविल कोर्ट को पावर देनी चाहिए। एक काम अच्छा किया है सरकार ने कि आप रजिस्ट्रेशन करवाएंगे, ओरल ट्रांसफर नहीं होगा। मुस्लिमों में एक बड़ी भारी समस्या है वक्फ बोर्ड की कि ओरली घोषित कर देते हैं कि भाई ये संपत्ति तुम्हारे दादा दे गए, बोल गए थे कि इस पर इस पर कर लो। एक बार ताजिए निकल रहे हैं और ताजिए रखने के लिए भी अगर अनुमति दे दी, रामलीला मैदान में अगर अनुमति दे दी कि हाँ ताजिए रख लो, तो कहते हैं ये तो डेडिकेशन हो गया, ये तो आपने दे दिया था, बाई यूज ये वक्फ हो गई। देश भर में आतंक मचा है इस इस तरह के रामलीला मैदानों का। और सामान्य जिसके खेतों की प्रॉपर्टियां थी, बागों की प्रॉपर्टियां थी, जिसने कह दिया था कि हाँ ताजिए रख सकते हो, यहाँ तुम नमाज पढ़ना चाहो तो भाई ईद की नमाज यहाँ पढ़ सकते हो, उन्होंने कहा फलाना करना है फलाना कर सकते हो, तो वो संपत्तियों का क्या होगा? वो संपत्तियां तो उन्होंने कहा आपने आपके दादा कह गए थे हम यहाँ पर चार बार से रख रहे हैं, ये बाई यूज वक्फ हो गई। इस अमेंडमेंट में वक्फ बाई यूज खत्म कर दिया। उन्होंने कहा रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन करवाने के बाद म्यूटेशन करवाना पड़ेगा, और इसका कोई डिस्प्यूट आता है तो म्यूटेशन में डिस्प्यूट आने पर उसको जाना चाहिए था सिविल कोर्ट, जो बाकी संपत्तियों के मामले में। यहां पर म्यूटेशन हो म्यूटेशन में गड़बड़ी होने पर या म्यूटेशन में ऑब्जेक्शन आने के बाद ये जाएगा डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के पास और district magistrate will decide it, जो मुझे लगता है कि सिविल कोर्ट में जाना चाहिए। अगला संशोधन जो इसमें बड़ा अच्छा किया है वो महिलाएं, इसमें महिलाओं को डाल दिया है कि भाई दो महिलाएं होंगी और दो नॉन मुस्लिम होंगे। दो नॉन मुस्लिम डालना इतना ज़रूरी क्यों था जिस पर ये बवाल खड़ा कर रहे हैं? क्योंकि प्रॉपर्टियां मोस्टली हिंदुओं के कब्जे में हैं, जो हिंदू या नॉन मुस्लिम के कब्जे में हैं उस पर वक्फ अपनी चढ़ाए पड़ा है। तो वक्फ बोर्ड के अंदर कौन बताएगा कि भाई उसके अंदर कौन बैठेगा? कोई तो उनका प्रतिनिधि बैठेगा जिनकी प्रॉपर्टी आपने अपने नाम चढ़ा ली है। तो दो नॉन मुस्लिम बैठने के वाले वो बौद्ध भी हो सकते हैं, वो जैन भी हो सकते हैं, वो ईसाई भी हो सकते हैं, वो पारसी भी हो सकते हैं, वो आ, सिख भी हो सकते हैं, कोई भी हो सकता है। तो दो नॉन मुस्लिम बैठना मतलब इनको नागवार गुजरा है कि दो नॉन मुस्लिम अगर बैठ जाएंगे तो वक्फ के अंदर जो कार्रवाई चल रही होगी, जो गलत करने की साजिश चल रही होगी, वो सब फेल हो जाएगी।
क्योंकि दो नॉन मुस्लिम उस बैठक में बैठेंगे, इसलिए नॉन मुस्लिम का पक्का विरोध कर रहे हैं, सही से विरोध कर रहे हैं। सबने विरोध किया कि नॉन मुस्लिम कैसे डाल दोगे मुस्लिम उसमें। अरे भाई, नॉन मुस्लिम की 80% प्रॉपर्टियां वक्फ ने अपने नाम चढ़ा दी हैं, तो क्यों नहीं डालेंगे? अब महिलाओं को लेकर तो इस्लाम का एजेंडा हम जानते ही हैं, महिलाओं को लेकर इस्लाम का एजेंडा क्या रहता है, इसलिए कोई मुस्लिम महिला उसमें डाल दोगे ये तो इस्लाम का स्ट्रक्चर ही भंग हो जाएगा। आप सुनिए इसको। इसलिए अब मुझे लगता है कि ट्रिब्यूनल को खत्म करके, ट्रिब्यूनल को खत्म करके ये डालना चाहिए सिविल कोर्ट, पहली बात, क्योंकि इसके डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट के बाद ट्रिब्यूनल जाएगा, ट्रिब्यूनल के बाद हाई कोर्ट जाएगा। भैया कितने लोग हाई कोर्ट जा सकते हैं, कितने लोग हाई कोर्ट तक अप्रोच कर सकते हैं? और डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट तो हम जानते ही हैं कि वो बायस होता, नौकर है सरकार का, सरकार का नौकर है वो, कोई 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 ऐसी बॉडी थोड़ी ना है कि वो सरकार के ऊपर प्रिवेलिंग करे, वो तो सरकार के मातहत ही आता है। तो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट, डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट से ट्रिब्यूनल और ट्रिब्यूनल से फिर हाई कोर्ट, कितने लोग हाई कोर्ट जा पाएंगे? ये बड़ी समस्या है। इसलिए यहाँ पर म्यूटेशन के बाद सीधा सिविल कोर्ट में आना चाहिए बाकी सब केसेस के मामले में। तीसरा एक संशोधन की इसमें आवश्यकता है, वो वो ये है कि सिविल लॉज में जैसे प्रॉपर्टी ट्रांसफर होती है, गिफ्ट की प्रॉपर्टी ट्रांसफर होती है कि नहीं? ट्रांसफर प्रॉपर्टी में गिफ्ट की गिफ्ट करते हैं, पांच तरह के एक्सचेंजेस में, पांच तरह के कन्वेंस में एक गिफ्ट भी है। हालांकि गिफ्ट पर आ, हम वो ले लेते हैं स्टैंप, भाई इसमें स्टैंप एग्जेम्प्ट कर दीजिए। मंदिरों में जब ट्रांसफर करते हैं तो मंदिरों को के स्टैंप लेते हैं कि नहीं लेते हैं? तो भाई इनसे भी वक्फ से भी स्टैंप लीजिए, नहीं तो मंदिरों के भी स्टैंप खत्म कर दीजिए कि भाई मंदिर को दान करी तो आप स्टैंप लगवा देते हो। इस मामले में यहाँ पर जैसे ट्रस्ट के मामलों में सिविल कोर्ट में मुकदमा जाता है, वैसे ही वक्फ एक मुस्लिम ट्रस्ट है तो उसका मामला सिविल कोर्ट में जाना चाहिए, तब उद्धार हो पाएगा आम आदमी का। और वक्फ किसी भी प्रॉपर्टी को तब तक वक्फ नहीं हो सकती जब तक उसका म्यूटेशन ना हो जाए। जितनी वक्फ की प्रॉपर्टियों पर म्यूटेशन अभी तक नहीं हुआ है उन पर चाहिए कि वक्फ छह महीने के अंदर अपना म्यूटेशन डाले, जिसके नाम प्रॉपर्टी चढ़ी हुई है उसको नोटिस करे, वो अपना मुकदमा लड़ेगा, वो अपनी बात कहेगा कि भाई कैसे हो, तो वक्फ की जो गुंडागर्दी है वो एटलीस्ट खत्म हो जाएगी। अभी जितना संशोधन किया गया है वो बहुत महत्वपूर्ण था, और जो मैंने दो तीन इसमें परिवर्तन की बात कही वो और कर लिए जाएं तो वक्फ भी बरकरार रहेगी और बाकी समाज के साथ इंसाफ भी हो सकेगा, फंडामेंटल राइट भी उसके सिक्योर हो सकेंगे। मुझे लगता है ये सब कुछ हमको ध्यान देना चाहिए। अब जहां तक बात आती है कि ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को क्यों भेज दिया, भाई आपके पास बहुमत था। मुझे लगता है कि इन विषयों पर एक अच्छा रास्ता होता है, क्योंकि ये विषय ऐसे हैं जिस पर जोर का झटका धीरे से लगे। विरोध सारे हिंदू ही कहने वाले, तो उसमें दो दो एक मुसलमान थे जो बोल रहे थे, चार मुसलमान थे, बाकी सब पार्टियों के हिंदू ही थे जो बोल रहे थे कुछ ना कुछ। इन लोगों को ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी में डालकर यही करना है, और जो मैंने कहा जो संशोधन रह गए हैं वो अब डालने चाहिए।
और ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी में जाने का मतलब ये होता है कि अब ये बिल जब आएगा महीने दो महीने अगले सेशन में, तो फिर इनमें से एक भी विरोध करने की स्थिति में नहीं होगा, क्योंकि सारी पार्टियों के प्रतिनिधि उसमें शामिल होंगे। और सच्चर कमेटी की रिपोर्ट, बाकी कानूनी कार्रवाई, ये सब कुछ होगा ही होगा। इसलिए मुझे लगता है कि इन सभी मामलों में ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी भेजना कोई बुरी बात नहीं है, कोई गड़बड़ नहीं है, क्योंकि यहाँ से पास हो जाता तो राज्यसभा में फंस जाता। इसलिए सभी पार्टियों को साथ लेकर जाना चाहिए। और जैसा मैंने कहा, आज अगर बिल पास हो जाता तो मुझे बहुत कष्ट होता है एटलीस्ट, इसलिए क्योंकि जो संशोधन मैं करवाना चाहता हूं, जो मैं बता रहा हूं, वो उसमें है ही नहीं, जो गड़बड़ हो गया। इसलिए क्या है, ये जो मैं लेक्चर दे रहा हूं ये आप लोग सर्कुलेट करिए ताकि पार्लियामेंट्री मेंबर्स के पास जाए और पार्लियामेंट्री मेंबर्स उसको संज्ञान ले सकें कि वाकई में क्या इसमें होना चाहिए था और कैसे सिविल कोर्ट को उसमें डालना चाहिए था, कैसे ट्रिब्यूनल को ख़त्म करना चाहिए था। सिविल कोर्ट से जाता तो फिर वो उसके बाद डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में अपील होती, फिर हाई कोर्ट में अपील होती, वो प्रोसीजर अपना चल जाता, चलता रहता, जैसे बाकी प्रॉपर्टी में चलता है वैसे इसमें चलता है। लेकिन ये संशोधन जो मैंने प्रपोज किए हैं कि इसमें नहीं है जो होने चाहिए, आप अगर इसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे ज़्यादा से ज़्यादा लेजिस्लेटर्स के बीच में, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में, तो फिर मुझे लगता है कि लोग उसको, उसको जो ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी बैठेगी उनके भी संज्ञान में आएगा और वो उस पर कुछ ना कुछ कार्रवाई ज़रूर करेंगे। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।